हेलो स्टुडेंट्स, आज हम BSC Part 1 इन और्गनिक केमिस्ट्री की क्लास में बात करने वाले हैं सहिन जक्ता बंद सिद्धान्त की जिसे हम बोलते हैं बैलेंस बॉंड थ्योरी, BBT. आई ये वीडियो के माध्यम से इसे समझने का प्रियास करते हैं. जो BBT ये सहिन जक्ता बंद सिद्धान्त है, होगा है सबसे बहले सन 1927 में दो वैग्यानिक थे, हाइटलर और लंडन, उनके द्वारा प्रेस्तुत किया गया था. इस सिद्धान्त की जो भी विसेस्ता है थी, उन्हें हम आगे देखेंगे कि इस सिद्धान्त की क्या-क्या मुख्य विसेस्ता है थी, लेकिन इस सिद्धान्त में कुछ कमिया रह गई, उन कमियों को धूर करके, उन्हें सनसोधित रूप से सहिन जक्ता बंद सिद्धान्त वो दो अलग वेग्यानिकों ने प्रिस्तुत किया, सन 1931 में वो दोनों वेग्यानिक थे, पॉलिंग एवं स्लेटर, तो पृतिपादन तो किया गया था हाइटलर और लंडन के द्वारा 1927 में, लेकिन सनसोधित सहिजगता बन सिद्धान 1931 में प्रिस्तुत किया गया, किसके होते हैं, और उन दिसात्मक गुड़ों के आदार पर सहिजगता बन के प्रकारों की हम बात कर चुके हैं, कि अच्छी अत्वियापन के फलसरुप सिख्मा बन जो बनता है, वह किस-किस अत्वियापन से बन सकता है, हमने बात की थी, SS, SP और PP अच्छी अत्वियापन से अब हम बात करें, यहां पर सहिजगता बन सिद्दान की, इसकी मुख्य विस्षिस्थाओं में यदि हम बात करें, तो सबसे पहले जो परकल्पना बी-वी-टी के द्वारा दी गई, उन्हों उस बी-वी-टी की परकल्पना में ये कहा था कि जो पर्मारु कच्छक होते है वो आपस में रेखिय सहयोजन करते हैं linear combination linear combination से मतलब है किसी अच्छ पर आपस में आतिव्यापित होते हैं आपस में सहयोग करते हैं अर्मारुक अच्छा का आपस में रेखिय सहयोजन यदि वो रेखिय का मतलब है किसी अच्छ पर सहयोजन करने हैं तो वहाँ पर अच्छी अत्य व्यापन होगा अच्छी अत्य व्यापन से हमारा सिग्माबॉंड बनता है। और पीविटी ने ये भी बता है, कोई भी जो सैसेंजाग बंद बनता है, वो इलक्ट्रॉनों की साज़ेदारी के फलसरूप बनता है। ये दोनो ही इलक्डॉन जो होते हैं, जिनके फ्रमाडूब बंद बन रहा है, इलक्टॉन योगमग, वो दोनों परमाडूव के मथ्में क्या रहता है? इस्थानी करत रहता है, इस्थानी करत का मतलं एक ही जगे लोकेलाइजड रहता है, पहनी बात BBT ने ये बताई कि जो भी परमाडू के अच्छक है वो आपस में रेखिय से यूजन करते हैं रेखिय का मतलब किसी अच्छ पर आतिवयापित होते हैं दूसरा ये बताया कि जिन एलक्ट्रोनों की साज़ेदारी के फलसरू बंद बनता है वो दोनों ही इलक्ट्रोन दोनों ही परमाडू के बीच में क्या रहते हैं इस थानी करत रहते हैं जैसे हम बात करें कि माल लीजे हमारा कोई अडू है ये बी अडू इन दोनों के बीच में बंद बंद रहा है हम ये जानते हैं कोई भी बंद हमेशा दो इलक्ट्रोनों की साजेदारी से बनता है ये दोनों इलक्ट्रोनों के चक्रण की दिसा हमेशा एक दूसरे से विप्रीत होती है तो जब हम दोनों के अतिवियापन छेतर की बात करते हैं तो उसका यह और इसका यह अतिवियापन छेतर बनता है इसे हम बोलते हैं अतिवियापन छेतर जहां पर अतिवियापन होता है यह दोनों परमाणों का अच्छा का आपस में मिलते हैं मान लीजे दोलो S और S का अच्छा कापस मिल रहे हैं तो यह होगा हमारा S S अत्वियाफन तो उससे पहले स्थिती यह थी कि एक एलक्टरॉन इसके पास था और एक एलक्टरॉन इसके पास था हमें पता है कि ये Internet स्का है ये Electron स्का है लेकि जैसे ही सावे साविय दारी हो जाती है तो Electron की पहचान बिलप्त हो जाती है इसका मटलब यह हुआ अब हम यह नही पता लगा सक्ते बंद बंदने के बाद कि A का Electron कौन सा है क्योंकि एका अधिकार छेत्र बढ़ जाता है भी का भी अधिकार छेत्र बढ़ जाता है जितना बढ़ता है उसे हम बोलते हैं आती ब्यापन छेत्र तो दूसरी बात यह आती है पहली बात उसने यह बताई थी कि यहां पर परमारू कच्छपों का रेखे सहीजन होता है दूसरी बात ये बताई गई थी कि जो भी एलक्टरॉन योग में होते हैं जो भी साज़ेदारी में एलक्टरॉन काम में आ रहे हैं उन एलक्टरॉन योग में स्थानिकरत होते हैं लोकेलाइज़ होते हैं कहीं भी स्थानिकरत डी-लोकेलाइज़ नहीं होते हैं नहीं है उन एलक्ट्रों की पहचान परमारू के आधार पर बिलॉप्त हो जाती है जबकि परमारू की पहचान बनी हुई रहती है। हैं लेकिन इनकी पहचान बनी हुई रहती है आगे जब आप बीबीटी के बाद चुकि एमोटी दी गई अरुक अच्छक जदन वहां आप देखोगे तो पर्मारूओं की भी पहचान खतम हो जाती है एलक्ट्रोनों की पहचान तो खतम होगी होगी उसके साथ पर्मारूओं ठीक है अगला पॉइंट जब हम देखते हैं तो यह सबसे important पॉइंट है कि जो भी पर्मारूओं कच्छक आपस में मिल रहे हैं आपस में अतिब्यापित हो रहे हैं और किसी भी बंध का दर्मार कर रहे है जो पर्मारूबं कच्छक अतिब्यापित में भाग ले रहे हैं उन पर्मारू कछकों में लक्टरॉनों के चक्रण की दिसा कीसी होनी चाहिए? विप्रीत होनी चाहिए. That means, जैसे ये और ये भाग ले रहे थे, इसमें लक्टरॉन माल लीजिए, ऐसा था, तो इस میں एलक्टरौन के चक्रण की दिशा एक में प्लस आफ है, तो दूसरे में माइनस आफ, आपने चक्रण कौंतम संग क्या पड़ा होगा, एलक्टरौन के चक्रण की दिशा बामा बरता है, दचना बरता है, उसाधार पर हम प्लस आफ माईनस आप देते हैं तो जो भी पर्माडू का चख आपस में संयोग करते हैं। तो जब आद्वियापद होता है तो उन पर्माडू का चखुकों में लक्ट्रोनों के चक्रण की जञिसा केसी होनी चाहिए? बिपरीट होनी चाहिए. यदि समाद होगी तो वहाँ पर इलक्ट्रोन, इलक्ट्रोन के बीच में जैसे माल लीजे ये A और B आपस में मिल रहे हैं और इनमें चक्रण की दिसा इलक्ट्रोनों की ये है तो इन दोनों में आकरसर दो होगा लेकिन यहां पर इलक्ट्रोन, इलक्ट्रोन का क्या हो रहा है परतिकरसर हो रहा है जब इन दोनों में चक्रण की दिसा परस पर बिप्रीत होगी तो वहाँ पर इलक्ट्रोन, इलक्ट्रोन परतिकरसर नहीं होगा इसलिए इंपॉर्टेंट बात है अगली बात है कि मन लिजे किसी अड़ों में जो सहसे जग बंद के द्वारा निर्मित हो रहा है जो भी परमाडू है यदि उसमें एक से ज़्यादा एकमित अलक्टरॉन है किसी परमाडू के पास तो वह एक से ज़्यादा सहसे जग बंद बना सकता है पर एक्जामपल यदि मैं बात कर रहा हूँ कि हमारा ऑक्सीजन है और यह हमारा दूसरा ऑक्सीजन है मान लीजे इसके पास दो अलक्टरॉन है तो यह आपस में इनकी साज़ेदारी कर सकते हैं और साज़ेदारी करने के बाद क्या बना सकते हैं बांड बना सकते हैं इस बां माल लीजिए कितने अलक्टरॉन है मरग सोले में है तो 6 इस अक्सिजन के पास माल लीजिए कितने अलक्टरॉन है 6 अलक्टरॉन अब इनको अपने अश्टक को पूरा करने के लिए 2 चाहिए मतलब इसके पास 2 आजाए तो यह क्या करें अपने अलक्टरोनों को इधर डिस्प्लेस कर दे यह अलक्टरोन इधर आ जाए और इसके अलक्टरोन इधर आ जाए दो इलक्टरोन माल लिजेए तो अब इसका अदकार छेतर कहा तक बढ़ गया यहां तक इसका अधकार चित्र का तक बढ़ गया इसके पास भी कितने अलक्टरोन हो गया आठ और इसके पास कितने हो गया आठ चुकि एक बंद जो बन रहा है वो दो इलक्टरोना से बन रहा है तो एक बंद बन जाएगा यहाँ तो दूसरा बंद बन जाएगा यहाँ इसलिए मैंने कहा कि यहाँ होगा double bond लेकिन यह जो दौना इलक्टरॉन है इस बंद में उन दौनों के चक्त्रण की दिसा अमेशा क्या होती है विपरीत होती है अदीस परमाड किसी भी परमाड उपर एक से ज़्यादा एगमित लक्टरॉन यह है तो वो बंदन की क्रिया में भाग ले सकते हैं और वहाँ पर एक से अधिक सैसेंज़क बंद का नमाना होगा जैसे यहाँ पर क्या बंद रहा है जो अतिव्यापन होता है परमाड कच्छकों के मद रेखिये संयोजन जो होता है उसमें अतिव्यापन की जो दिसा होती है उसी दिसा में ही बंद का निर्मार होता है अर्थार जिस दिसा में अतिव्यापन होगा परमारु पच्छा का आपस में एक दूसरे से मिस्रित होंगे बंद निर्मार की दिसा सैसे जग बंद के निर्मार की दिसा भी वही होती है जितना अधिक अतिव्यापन होगा बंद उतना ही अधिक प्रवल बनेगा अब हम बात करते हैं कि जैसे ही दो परमारु हैं मानली जे एक हाइड्रोजन और एक हाइड्रोजन दो हाइड्रोजन परमारु आपस में दोनों के पास एक एक लक्ट्रॉन है आप ये जानते हो और दोनों हाइड्रोजन परमारु जो एक दूसरे से परस पर पहले बहुत दूरी पर है अनम्त दूरी पर होते हैं पहले उन दोनों के मद्द में आकरसन होता है वो एक दूसरे से पास आते हैं पास आने के बाद आकरसन जो होता है वो आकरसन लगातार बढ़ता हुए चला जाता है बढ़ने की वज़े से वो दोनों हाइड्रोजन परमाड़ों के एलक्टरोनों के मद्द में प्रतिकरसन होना सुरू हो जाता है तो आकरसन जैसे जैसे बढ़ेगा बाद में प्रतिकरसन प्रवावी होने लगता है तो एक इस्तिती ऐसी आती है जब आकरसन बल का मान प्रतिकरसन बल के मान के बराबर हो जाए उस इस्तिती में दौना पर्मारू एक दूसरे की और बिस्थापत होना बंद कर देते हैं उस इस्तिती में दौना पर्मारू के मद्द में जितनी दूरी होती है उस दूरी को ही हम बंद दूरी या अंत्रा नाव किये दूरी के नाम से जानते है यह दूरी है, सामबे दूरी होती है जिस इस्तिती में दौना परवारुवा के मद्द में आकरसर बल का मान, प्रतिकरसर बल के मान के बरावर हो जाता है यदि उससे ज़्यादा पास आँगे तो प्रतिकरसर जादा प्रभावी होगा जो कि इस थाय तो को कम करेगा यदि उससे ज़्यादा दूर जाएंगे तो आकर सरबल ज़्यादा प्रभावी होगा वो इनको पास में लाने की कोशिस करेगा जैसे मैं यहाँ पर आपसे बात करता हूँ तो इस तरीके से मान लीजिए मेरे पास दो परमारू हाइडरोजन के हैं एक परमारू को मैंने दिखाया कि यह हाइडरोजन का एक नाविक है इसके पास एक लाक्टरॉन है और यह है हमारा है यह मेरे पास यह मेरे पास है यह इसके पास लाक्टरॉन है यह है एच बी ये दोनों आपस में मिल रहे हैं पहले अनंत दूरी पर हैं ये है E A और ये है E B लाक्टरॉन के लिए ले लिया मैंने ये दे दिया नाविक है मानली जी ये N A है और ये N B है तो जब ये दोनों परमानों एक दूसरे से बहुत दूरी पर थे तो ये पास आएंगे तो आकरसण बल जारा प्रभावी होगा ठीक है लेकिन जब एक मिश्चित दूरी तक ये पास आ जाते हैं तो पास आने के बाद अब देखिए मैं किस प्रतिकरसण की बाद करना हूँ क्योंकि आप जानते हो, सामान आविसों में हमेशा क्या होता है? प्रतिकरसण होता है, जबकि विपरीत आविसों में हमेशा क्या होता है? आकरसण होता है, तो जैसे ही और पास रहेंगे तो N A का N B के साथ, इस नाविक का इस नाविक सामान आविसों प्रतिकरसण होगा, इस इसी दूरी को हम बंद दूरी या अंत्रा नाव की या दूरी के नाम से जानते हैं तो इस H2 अनु की यदि हम बात करें तो वहां कितने परकार के बल कारी कर रहे हैं मतलब इस नाविक नाविक का इसके लक्टोन पर आकरसन बल लगेगा हR का इस पर आकरसन बल हB का इस पर आकरसन बल तो यहाँ पर टोटल आकर्सन और प्रितिकर्सन जो बल है वो छै हैं कितने बल हैं आकर्सन और प्रितिकर्सन बल आपके दौनों परमारों के नाविक एक दूसरे के साथ प्रितिकर्से तोंगे दौनों परमारू के इलक्टरॉन एक दूसरे के साथ प्रतिकर्सित होंगे एक परमारू का नाविक दूसरे के इलक्टरॉन के साथ आकरसनबल लगेगा इसका नाविक इसके इलक्टरॉन के साथ आकरसनबल लगाएगा इसका नाविक इसके लक्टोन पर आकरसन बल पहला है इसका नाविक इसके लक्टोन पर आकरसन बल दूसरा इन दौनों के लक्टोनों के बीच में प्रतिकरसन बल तीसरा इन दौनों के नाविकों के बीच में प्रतिकरसन बल चौथा ये आकरसन और प्रतिकरसन बल यहां पर कारे करते हैं ये दोनों परमाड़ी एक दूसरे से इतने पास आ जाते हैं जब आकरसन बल का मान प्रतिकरसन बल के मान के बराबर ना हो जाए ऐसी इस्तिती में बुम्मेंट करना बंद कर देते हैं के बीच में कि जितनी दुरी होती है उसी दूरी कोẢ़ साम में दूरी अंतरा नाव किये दूरी या बंद दूरी या बंद लम्बाई के नाम से जानते है हाइड्रोजन अडु के लिए बीवीटी सिद्धान किस तरीके से दिया गया उसके लिए तरंग फलन की व्याख्या किस प्रकार की जाती है उसको हम देखेंगे आगले वीडियो में इस वीडियो में हमने यह देखा कि बीवीटी को किस वज्ञानिक ने दिया था वो ने संसोदित किस ने किया इसकी विसेष्टाएं क्या-क्या है तो मुखी विसेष्टाएं बीवीटी की यह है कि बीवीटी यह बताती है कि परमाडू कच्छकों का रेखे सहीजन होता है दूसरी बात यह बताती है कि जो भी साज़ेदारी के लक्ट्रोन है वो दोनों परमाडू के मद्द में कैसे रहते हैं अतिव्यापन में भाग ले रहे हैं उनमें अयुगमित लक्ट्रोनों के चक्रण की दिसा परस पर कैसी होनी चाहिए बिपरीत होनी चाहिए तब ही बंद का निर्माड होगा नहीं तो नहीं होगा और आगे के point यह बताता है कि यदि किसी परमाडू पर एक से ज़्यादा अयुगमित लक्ट्रोन है तो वह एक से ज़्यादा सैसेंजग बंद बना सकता है और last point यह बताता है कि जो आतिव्यापन होता है आतिव्यापन की दिसा ही बंद निर्माड की दिसा होती है मैंने आपको यह बता है कि जैसे ही बंद बनता है तो परमाडू एक दूसरे के पास आते हैं तो उनके मद्द में कौन से आकरसन और कौन से प्रतिकरसन बल कारे करते हैं हाइड्रोजन परमाडू के लिए बीवीटी के अंसार किस तरीके से तरंग भलन का उपयोग करते हुए सहिंजक्ता बंद सिद्धान का प्रतिकरसन किया जाता है उसकी बात हम करेंगे नेक्स्ट बीडियो